दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं गुलाब के पौधे के बारे में एक काफ़ी सीरियस डिजीज़ जो इस तरीके से हो जाता है। आपके गुलाब के पत्ते के ऊपर अगर इस तरीके से नज़र आ रहा है तो सावधान हो जाइए, ये जानलेवा बीमारी है जो गुलाब के पौधे को पूरी तरीके से ख़त्म कर सकता है और ये बीमारी फैलती भी है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक नहीं कई सारे समाधान और कई सारे टिप्स बताऊँगी जिससे आप अपने गुलाब के पौधे को बचा सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिएगा। आपका अपने ही gardening channel gardening with moms में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, फेसबुक या इंस्टाग्राम पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले अगर आपके गुलाब के पौधे के पत्ते इस तरीके से पीले हो रहे हैं, सिर्फ पीले हो रहे हैं, तो ये अलग बात है, अलग कारण से होते हैं, जिसको भी मैं आगे वीडियो में बताऊंगी। लेकिन अगर आपके पौधे के पत्ते के ऊपर पहले काले छींटे नज़र आ रहे हैं, ब्लैक डॉट्स जिसे कहते हैं, उसके बाद आपके पौधे के पत्ते पीले हो रहे हैं, इस तरीके से अगर काले धब्बे अगर पत्ते के ऊपर हैं तो आप थोड़ा सा अलर्ट हो जाइए अगर आप अपने गुलाब के पौधे को बचाना चाहते हैं, क्योंकि गुलाब के पौधे में बहुत सारी बीमारी लगती है, जिसमें से सबसे ख़तरनाक बीमारी ये है। ये एक प्रकार का फंगस है, फंगल इन्फेक्शन, जो आपके पूरे पौधे को ख़त्म कर देगा। अब बात आती है इसे रोके कैसे। आप इसे रोक नहीं सकते क्योंकि इसके जो बैक्टीरिया है वो हवा में ट्रेवल करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाते हैं। अगर आप कुछ काम करेंगे अपने पौधे के ऊपर, जो आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी, तो ये फंगल इन्फेक्शन ख़त्म हो सकता है और आपका पौधा फिर से हरा भरा हो सकता है। तो अगर आपके पौधे के ऊपर इस तरीके का कोई भी साइन नज़र आ रहा है तो आप एक काम कीजिए, सबसे पहले ये जो काले धब्बे हैं ये किसी न्यूट्रिशंस की कमी से नहीं है, ये फंगल इन्फेक्शन है, तो आप इन्हें उसी तरीके से दूर करेंगे। सबसे पहले आपको लेना है एक स्प्रे बॉटल, इसमें आपको एक लीटर नॉर्मल वाटर भर लेना है। इसके बाद आपको लेना है एक चम्मच जितना डिटर्जेंट पाउडर। ये किसी भी ब्रांड का डिटर्जेंट पाउडर हो सकता है, इसकी जगह पर आप लिक्विड सोप भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको कुछ अटपटा सा लग रहा होगा लेकिन रियली ये वर्क करता है। उसके बाद आपको दूसरी चीज़ जो लेनी है वो है दोस्तों खाने वाला सोडा, बेकिंग सोडा जिसे कहते हैं। बेकिंग पाउडर नहीं लेना है, बेकिंग सोडा लेना है। आधा छोटा चम्मच, जितना डिटर्जेंट लेंगे उससे आधा आपको ये वाला पाउडर ले लेना है। अब तीनों चीज़ों को अच्छे से आपस में मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद इसका स्प्रे हम अपने पौधे के ऊपर करेंगे। जैसे आज आपने ये वाला स्प्रे किया, एक दिन छोड़ करके दूसरे दिन फिर आपको दूसरा स्प्रे डालना है। फिर उसी तरीके से एक दिन छोड़ करके उसके बाद वाले दिन आपको दूसरा स्प्रे डालना है। तो इसी प्रकार से कई सारे स्प्रे आपको इस्तेमाल करना है, तब इस फंगल डिजीज़ से आपको छुटकारा मिलेगा। सारी चीज़ें इसी वीडियो में बताऊंगी।
ये तो आपने जान लिया कि इस तरीके के डिजीज़ फंगल इन्फेक्शन के कारण होता है, लेकिन उसके अलावा भी कई सारे कारण हैं जो पत्ते पीले होते हैं, जिसमें सबसे बड़ा कारण होता है मिट्टी की गुड़ाई नहीं करना, जिससे कि प्रॉपर ऑक्सीजन जड़ों को नहीं मिलता है, जिसकी वजह से भी पत्ते पीले होते हैं। दूसरा कारण होता है ओवर वाटरिंग या फिर अंडर वाटरिंग। तो इन सब का समाधान आप मिट्टी की गुड़ाई करके कर सकते हैं। मिट्टी की गुड़ाई सूखी मिट्टी में भी करें और अगर बरसात के समय में मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली है उस समय भी हल्के हल्के हाथों से, जिससे जड़ों को ज़्यादा नुकसान ना हो, मिट्टी की गुड़ाई आप करते रहें। कम से कम हफ्ते में एक बार आपको सूखी मिट्टी हो चाहे गीली मिट्टी हो, गुड़ाई ज़रूर करना है। इससे भी आपके पौधे के पत्ते पीले नहीं होंगे। दोस्तों अब चलिए एक दिन छोड़ करके तीसरे दिन आपको कौन सा spray करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। एक लीटर पानी फिर लेना है और अभी जो हम spray बनाने वाले हैं उसका इस्तेमाल आप गुलाब के साथ साथ किसी भी पौधे में कर सकते हैं, क्योंकि बरसात के समय में इंसेक्ट का अटैक, फंगल डिजीज़, बैक्टीरिया का अटैक काफ़ी तरीके से हो जाता है पौधे के ऊपर। तो उसे बचाने के लिए आप लेंगे नीम ऑयल। अगर आपके पास नीम ऑयल है तो एक लीटर पानी में एक से दो बूंद लें। मेरे पास नीम वाटर है घर पर बनाया हुआ, तो यहाँ पर मैं दो से तीन चम्मच ले रही हूँ। तो नीम वाटर अलग होता है, नीम ऑयल अलग होता है, लेकिन फ़ायदा एक ही तरह का होता है। तो इस तरीके से मिला लेने के बाद अच्छे से आपको शेक कर लेना है और अपने गुलाब के साथ साथ सभी पौधे में आपको इसका spray करना है। इस मौसम में पौधे को तो ज़बरदस्त तरीके से फ़ायदा होता है, पौधे काफ़ी हरे भरे और जल्दी ग्रो करते हैं, खूब अच्छे से बढ़ते हैं, लेकिन दूसरी तरफ बरसात का पानी नुकसान भी करता है। तो भरपूर फ़ायदा लेने के लिए नीम वाटर या नीम ऑयल का spray ज़रूर करें। अगर आपके गुलाब के पौधे बिल्कुल सही सलामत हैं और आप चाहते हैं कि इसमें कोई भी प्रॉब्लम ना हो, तो फिर नीम ऑयल या नीम वाटर का spray हफ्ते में दो बार गुलाब के साथ साथ सभी पौधे में spray करें। सबसे अच्छा समय है spray करने का जब बारिश हो करके छूट जाए, उसके बाद आप spray कर दें। तो अब मैं आपको बताती हूँ पत्ते पीले होने का एक और सबसे बड़ा कारण। मैंने अपने पौधे बिल्कुल खुले धूप में रखा हुआ है, जितनी देर धूप निकलती है भरपूर मात्रा में मिलती है। लेकिन अगर आपने अपने पौधे को शेड में रखा हुआ है जहाँ पर इसे मुश्किल से एक से दो घंटे की धूप मिल रही है, तो भी पत्ते पीले होंगे। पहले इस तरीके से हल्के रंग के हो जाएंगे और धीरे-धीरे फिर पीले हो जाएंगे, फिर झड़ जाएंगे। इस तरीके से धीरे-धीरे करके आपका पौधा खाली हो जाएगा। आप ये भी ध्यान देंगे कि पौधे को आपने रखा कहाँ है। गुलाब के पौधे को खूब अच्छे से धूप चाहिए, खासकर बरसात के मौसम में और विंटर सीजन में। भले आप इसे समर सीजन में शेड दें, लेकिन ये दो मौसम में आप इसे भरपूर धूप देने की कोशिश करें।
अब मैं आपको तीसरा वाला स्प्रे बताती हूँ जो आपको एक दिन और छोड़ करके करना है। दोबारा से एक लीटर पानी ले लेना है। एक लीटर पानी में आपको दोस्तों डालना है, ये है मार्केट वाला इंसेक्टिसाइड। मेलेथियन कंपनी का मैं इस्तेमाल करती हूँ शुरू से, तो इसी से मुझे काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है। आपके पास जो भी इंसेक्टिसाइड है वो आप एक लीटर पानी में एक चम्मच मिला लें, खूब अच्छे से शेक कर लें और उसके बाद अपने गुलाब के पौधे में दीजिए। और मैं जो ये स्प्रे करने के लिए आपको बता रही हूँ, इसका समय आप अपने अनुसार चुन सकते हैं। जैसे कि जब बारिश हो छूट जाए उसके बाद स्प्रे करें, या फिर सुबह के समय कर दें, या फिर शाम के समय करें। दोपहर में आपको नहीं करना है। इस तरीके से इसका स्प्रे भी आप अपने गुलाब के ऊपर कीजिए, आपको बहुत ही जल्द इन सारे मेहनत का फल मिलेगा और आपके गुलाब के पौधे बिल्कुल सही हो जाएंगे। अंत में मैं आपको इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगी कि किस तरीके से मेरे इन्फेक्टेड पत्ते ठीक हो रहे हैं। पत्ते पीले होने के कई कारण मैंने आपको इस वीडियो में बताएं, लेकिन ये सभी कारण आपके पौधे में नहीं है, क्योंकि आप हर चीज़ का ख्याल रखते हैं, उसके बावजूद आपके पत्ते पीले हो रहे हैं। तो ये मुमकिन है कि आपके पौधे में किसी चीज़ की कमी हो रही है, जिसके वजह से पत्ते पीले हो रहे हैं। कमी कैसे दूर करना है चलिए मैं बताती हूँ। सबसे पहले एक बड़े से बर्तन में आपको पानी ले लेना है, दो से तीन लीटर। उसके बाद आपको अपने घर के जितने भी किचन वेस्ट हैं, फलों के छिलके, सब्जियों के छिलके, जितने तरह के आप ले सकते हैं अंदाज से इस तरीके से ले लें। मैंने बस आज का ही किचन वेस्ट यूज़ किया है। आपको इसे बर्तन में बॉईल करना है, इसीलिए साफ़ सुथरा छिलका लेंगे तो अच्छा रहेगा। मैंने सिर्फ आज का जितना फ्रेश था उतना ही लिया है। इसमें आप देखेंगे सब्जियों के छिलके हैं, नींबू के छिलके हैं, केले के छिलके हैं, प्याज, लहसुन सभी के छिलके हैं। आपके यहाँ जो भी छिलके निकल रहे हैं सभी को आप ले लें। एग्जैक्टली तो हम पता नहीं लगा सकते हैं कि यही प्रॉब्लम है, यही कमी है पौधे के अंदर, तो इस वजह से हम क्या करेंगे, हर तरह का न्यूट्रिशंस पौधे में दे देंगे ताकि जिस चीज़ की उसे कमी है वो ले ले। तो इसलिए हमने किचन वेस्ट का इस्तेमाल करना है। इसमें हर तरह के nutritions, microfibres, zinc, magnesium, iron, calcium, vitamins सभी चीज़ें इसमें पाई जाती है। तो यही चीज़ अगर हम पौधे को दे देंगे तो पौधा को जो ज़रूरत है वो मिट्टी से ले लेगा। अब हमें क्या करना है, दो से तीन लीटर नॉर्मल पानी लेना है। उसके बाद इसमें हमें सारे छिलकों को डाल देना है। उसके बाद हमें इसमें एक और चीज़ मिलानी है जो पौधे के लिए, खासकर गुलाब के पौधे के लिए बेस्ट फर्टिलाइज़र होता है। तो वो चीज़ है दोस्तों चाय बनाने वाली चाय पत्ती, बिल्कुल फ्रेश वाली। ये बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं की गई है, बिल्कुल फ्रेश वाली है। यहाँ पर हमने दो से चार लीटर पानी के लिए एक चम्मच चाय का पत्ती लिया है, एक चम्मच आप भी ले लें।
इस तरह चाय की पत्ती में नाइट्रोजन बहुत अधिक मात्रा में होता है। नाइट्रोजन का काम होता है पौधे को हरा रखना। ऐसे में अगर आपके पौधे के पत्ते पीले हो रहे हैं तो फिर आप नाइट्रोजन उसे ज़रूर दीजिए। बहुत ही जल्द आपके पौधे के पत्ते हरे होते नजर आएंगे। तो सभी चीज़ों को अच्छे से हमें मिला लेना है। उसके बाद इसे ढक करके बिल्कुल हाई फ्लेम पर चढ़ा देना है। हाई फ्लेम पे चढ़ाने के बाद आपको देखना है जैसे ही इसमें खूब अच्छे से उबाल आ जाए तो उसके बाद आपको फ्लेम स्लो कर देनी है और वापस से इसे ढक देना है। स्लो करने के बाद आपको पाँच मिनट इसी तरीके से इसे छोड़ देना है। थोड़ा सा चला लें, उसके बाद दोबारा से ढक करके पाँच मिनट के लिए छोड़ दें। आप देख रहे हैं कि पानी का कलर डार्क होता जा रहा है, आगे और भी डार्क होगा। ढक करके वापस से पाँच मिनट के लिए छोड़ दें। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे अब कुछ भी नहीं करना है। बस इसी तरीके से ठंडा होने के लिए बिल्कुल छोड़ दें। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा, बिल्कुल ठंडा, फिर हम इसका इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, दो से तीन घंटे हो गए हैं। अब ये लिक्विड बिल्कुल ठंडा हो गया है। अब इसे इस्तेमाल कैसे करना है वो देख लेते हैं। आप चाहें तो किसी कपड़े या चाय छन्नी की मदद से इसे छान सकते हैं। मैंने बस इसे ऐसे ही पानी को अलग कर लिया है। पानी ज़रूर अलग कर लें। ध्यान रहे कि बहुत ज़्यादा छिलके वगैरह पानी में नहीं जाना चाहिए, नहीं तो गमले में फंगस लग सकता है जो एक अलग प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। तो इस तरीके से पानी हमें अलग कर लेना है। अब यहाँ पर आप देखिए, इस छिलके को हम दो से तीन बार और इसी तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर ये लिक्विड जितना है इसी के तीन गुना ज़्यादा हमें नॉर्मल वाटर मिलाना है। अब यहाँ पर आप देखिए इस लिक्विड का कलर कितना ज़्यादा डार्क हो गया है। इसे थोड़ा सा लाइट बना लेंगे। जैसे कि ये लिक्विड हमारा एक लीटर जितना निकला तो इसमें हम तीन लीटर पानी नॉर्मल ऐड करेंगे और उसके बाद ये बिल्कुल तैयार है पौधे में जाने के लिए। ये वाला लिक्विड आप अपने गुलाब के पौधे के साथ-साथ सभी पौधे में दे सकते हैं, खासकर फूलों वाले पौधे में। आप इस लिक्विड फर्टिलाइज़र को किचन वेस्ट टी भी बोल सकते हैं। जिस तरीके से हम लोग कंपोस्ट टी बनाते हैं तो ये हो गया किचन वेस्ट टी। तो इस तरीके से आप अपने सभी पौधे में, खासकर गुलाब के पौधे में जिसके पत्ते पीले हो रहे हैं या फिर जिस पौधे में ग्रोथ नहीं हो रही है, उस पौधे में ये वाला फर्टिलाइज़र आप ज़रूर दीजिए। आप देखेंगे कि आपके पौधे में बहुत ही जल्द फ़र्क नज़र आने लगेगा। तो जल्दी जल्दी हम अपने सभी गुलाब के पौधे में इस फर्टिलाइज़र को डाल देते हैं। ध्यान रहे कि इतना ज़्यादा भी नहीं डालना है कि ड्रेनेज होल से वो बाहर निकले। और इस फर्टिलाइज़र को आप हर पंद्रह से बीस दिन में अपने गुलाब के पौधे में ज़रूर दीजिएगा। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि ये जो जानलेवा फंगल डिजीज़ है एक पौधे से दूसरे पौधे में ना फैले, तो उसके लिए आप क्या करें।
तो आप क्या करें, जितने भी आपके इन्फेक्टेड पौधे हैं उन्हें बाकी गमलों से अलग रख दें। जैसे कि मैंने इन तीनों गमलों को जो इन्फेक्टेड हैं ब्लैक स्पॉट्स से, उन्हें हमने बाकी के पौधे से बिल्कुल अलग रख दिया है ताकि हमारे बाकी के जो पौधे हैं वो बिल्कुल सुरक्षित रहें। तो दोस्तों अब मैं आपको बताती हूँ इस वीडियो का सबसे आखिरी और सबसे असरदार spray जो खासकर black spot के लिए ही बना है। तो आपको लेना है एक लीटर पानी में एक चम्मच ये दूध पाउडर। आपको थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा ये किस तरीके से वर्क करेगा, लेकिन ये black spot में बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क करता है। एक लीटर पानी में एक चम्मच आपको ये दूध वाला पाउडर ले लेना है। आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। अगर पौधे के पत्ते के ऊपर सिर्फ ब्लैक डॉट्स नज़र आ रहे हैं तो सिर्फ आप एक दिन बीच करके ये वाला spray अपने पौधे के ऊपर कीजिए। आपको कुछ ही दिनों में असर नज़र आने लगेगा कि ब्लैक स्पॉट्स गायब होते नज़र आएंगे आपको और पौधे आपके फिर से बिल्कुल हरे नज़र आएंगे। तो इस तरीके से इसका spray भी आपको उसी समय करना है जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। वीडियो में आगे रिजल्ट देखेंगे, लेकिन चलिए उससे पहले उनके नाम देख लेते हैं जिन्होंने मेरे पिछले वीडियो में सही जवाब दिया था। तबस्सुम शेख पुणे से, नगमा रईन, प्रदीप महापात्रा जी। तो दोस्तों अब वक्त है रिजल्ट देखने का। ये देखिए जो पौधे के पत्ते थे उसमें ब्लैक डॉट्स अभी आपको नज़र आ रहे हैं, लेकिन काफ़ी कम मात्रा में, पहले के बनिस्बत काफ़ी कम हुई है ये ब्लैक स्पॉट्स। तो इस तरीके से आप भी ये सारे टिप्स ट्रिक्स फॉलो कीजिए, सभी केयर कीजिए, spray भी डालिए, न्यूट्रिशंस भी दीजिए पौधों को, धूप में भी रखिए, ओवर वाटरिंग ना करें, अंडर वाटरिंग ना करें, मिट्टी की गुड़ाई भी करें। ये सारे काम आप कीजिए, आपको बहुत ही जल्द एक अच्छा सा रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो का मेरा सवाल है, ये जो सारे spray हैं वो कितने दिनों के अंतराल पर आपको करना है? जवाब मेरे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। जवाब के अलावा आपकी कोई क्वेरी है प्लांट से रिलेटेड या इस वीडियो से रिलेटेड ज़रूर पूछें, मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई करती हूँ। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। मैं मिलूंगी आपसे परसों फिर किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, happy gardening.